कुछ महीनों पहले तक भारती बजार में सबसे जादा विकने वाली SUV कोई और नहीं Tata Nexon हुआ गरती थी साल 2017 में सबसे पहले इस गाड़ी को लॉंच किया गया और अब तक इस गाड़ी की 5 लाख से जादा यूनिट्स की विक्री हो चुकी है और अब यहाँ पर आप यह जो दो गाड़ीयां देख रहे हैं यह है Tata Nexon Facelift प्लैटफॉर्म पुराना वाला ही है इंजन में भी कोई बदलाव नहीं है यानि कि पेट्रोल और डीजल इंजन मिलते हैं अला कि OBD2 मानों को से लेस है लेकिन इस गाड़ी के एक्स्टिरियर में पूरी तरह बदलाव आपको देखनी को मिलता है इंटिरियर में भी आपको पूरी तरह बदलाव देखनी को मिलेगा और साथी फीचर्स अब आपको सेग्मेंट में सबसे जादा देखनी को मिलेंगे तो दोस्तों मैं हूं अंकिर दुबय और आज की इस वीडियो में आपको मिलने वाला है ताटान एक्सोन पेस्टिरिफ्ट का वर्स जाइव लिव्यू साल 2017 में जब सबसे पहले टाटा नेक्सोन को लांच किया गया था उस समय भी इस गारी का डिजाइन लोगों को काफी जादा पसंद आ रहा था और साल 2023 के लिए तो नेक्सोन फेसलिफ्ट में आपको फ्यूचरिस्टिक डिजाइन देखनी को मिल जाता है फ्रेंड प्रोफाइल नो डाट काफी जादा आपको बड़िया नजर आएगी और इसके जो DRL से वो आपको Tata Curve Concept Model से मिलते जुलते देखने को मिलते हैं की हेड लाइट, फोग लाइट, फ्रेंड ग्रिल, नो डाट इस गाड़े के फ्रेंड प्रोफाइल को काफी जादा इनहेंस करती हुई नजर आती है साइट प्रोफाइल में अगर आप जाते हैं तो 16 इंच की जो एलोई मिल्स का डिजाइन है वो वाकि काफी जादा पसंद आयेगा बॉडी कलर डोर हैंडल से मिल जाते हैं और डोल टोन कलर आपको देखने को मिल जाता है और आप यहाँ पर जो बॉडी कलर आप देख रहे हैं रेड और यह परपल यह वाकि काफी जादा पसंद आएंगी और यह तो नया कलर है और रोड पर चलते हुए न लोग इस कलर को मुढ मुढ कर देख रहे थे बाकी rear profile अगर आप देखते हैं तो वहाँ पर भी जो tail light दी गई है वाकी नई दी गई है और रात के समय तो काफी जाधा सुन्दर नजर आती है overall यही सारी चीज़े थी जो कि इस गाड़ी के looks और design में देखने को मिलती है हाला कि company को fit and finish में अभी भी थोड़ा सा धियान देना चाहिए था कुछ चीज़े ऐसी हैं जो कि आपको हल्का फुल का निराज कर सकती है अगर आप fit and finish देखते हैं अब Tata Nexon facelift के interior में अगर आप आओगे न तो वाके यह जो interior है इसने इस segment की सारी गाड़ियों को fail कर दिया है इस level का आपको interior मिलता है इतना जादा futuristic आपको interior मिल जाता है और purple color है तो देखो यह top model है purple color है तो SM जो interior है वहाँ पर भी आपको purple और black की theme देखने को मिल जाती है हाला कि जो diesel वाला variant है उसमें आपको all black interior देखने को मिलता है लेकिन ये वाला जो interior है ये वाके आपको काफी जादा पसंद आने वाला है dashboard पर अगर आप देखते हो तो हर जेगे hard plastic का इस्तिमाल हुआ है लेकिन जहाँ पर भी आप touch करोगे जो textures आपको देखने को मिलता है बहुत जादा पसंद आएगा 10.25 inch की दो screen से एक infotainment system है और 10.25 inch का यहाँ पर instrument cluster है infotainment system आपको वाके काफी जादा बढ़िया मिल जाता है अभी तक Tata के किसी गाड़ी में इस तरीके से infotainment system देखने को नहीं मिल रहा था हालागी जो dark red edition है वहाँ पर आपको बले ही same ऐसा ही मिल रहा हो लेकिन इसमें बहुत सारे features आपको देखने को मिल जाते है wireless apple car play android auto मिल जाता है सबसे main चीज इस गाड़ी में आपको 360 degree parking camera देखने को मिल जाता है जिसमें काफी अच्छे graphics मिल जाते है 2D और 3D में और front parking sensors भी है rear parking sensors भी है इसके अलावा इस गाड़ी में आपको air purifier देखने को मिल जाता है और भी बहुत सारी चीज़े हैं जो कि आपको इस गाड़ी में देखने को मिलती है बतलब आप ये समझो कि noise speakers मिलते हैं आपको इसमें JBL का sound system मिलता है और उसके sound output को और जादा बहतर बनाने के लिए इसमें कुछ modes भी दिये गए है इसके अलावा अगर आप नीचे की तरफ आते हैं तो यहाँ पर यह जो controls वगएरा देख रहे हैं AC वगएरा के इसके लावा आपको यहाँ पर थोड़ा बहुत स्पेस मिल जाता है 12V का एक socket एक type A USB port एक type C USB port हाला कि अगर आप USB port में USB cable लगाने की कोशिश करते हैं तो वहाँ पर थोड़ी सी fight करनी होती है क्योंकि उतना ज़दा स्पेस नहीं है अब देखो मेरे हाथ इतने वड़े तो हैं नहीं लेकिन फिर भी यहाँ पर घुसने में दिक्कत दे रहे थे जब मैं इस गाड़ी में USB cable लगा रहा था बाकी यहाँ पर आप देखो यहाँ पर driving modes का यह controller दिया गया है रोटरी knob है इसमें city eco sport यह तीन drive modes मिल जाते हैं wireless charger सीटे जो है वो ventilated function के साथ आती है और सीटो में आपको अच्छा खासा comfort भी देखने को मिल जाता है लैदरेट सीटे हैं काफी बढ़िया आपको यह आराम पहुंचाती भी नजर आती है इंस्ट्रूमेंट क्लिस्टर की बात करें तो इंस्ट्रूमेंट क्लिस्टर जो है वहाँ पर आपको तमाम जानगारी में जाती है टायर प्रेशर मोनिट्रिंग सिस्टम से related सबसे खास साथ और यहाँ पर यह जो कंटोलर्स है वाकि बहुत ही जबरदस्त नजर आते हैं पैडल शिफ्टर भी आपको इस गाड़ी में देखने को मिल जाते हैं और यह डीकट है टू स्पोक स्टेरिंग वील आपको यहाँ पर देखने को मिलता है बाकी उपर की तरफ एलेक्ट् आप के जरीए कनेक्ट कर सकते हैं इसके अलावा अगर हम स्टोरेज स्पेस की बात करें तो यहाँ पर सबसे पहले आप आर्मिलेस्ट देखो आर्मिलेस्ट मिलता है लेकिन इस लाइडिंग फंक्शन के साथ नहीं आता इसके अंदर काफी अच्छा और डीप स्टोरेज स् अधिक आर्मान रख सकते हैं अब चलते है रेयर सीटो जीटो पर और देखते हैं वहाँ पर कंपनी क्या कुछ ऑफर कर रही है अब रेयर सीटो पर आप आते हैं तो यहाँ पर स्पेस और c कमफर्ट दोनों की बात करते हैं तो देखो स्पेस में कोई तबदीलिया नहीं है क्योंकि डामेंशन वाइस यह गाड़ी सेम वैसी है जैसे कि आपको पुरानी वाली नेक्सवन देखने को मिल रही थी लेकिन अगर आप कमफर्ट वाइस देखते हैं तो सीटो पर जो मैटेर है और बैकिनल रेस भी आपको अच्छा कासा मिल जाता है लेगरूम हेडरूम आपको नेक्सवन में पता ही है वाकि यहाँ पर आर्मेर से मिल जाता है दो कफोल्डर्स हाला कि इनका साइज उतना जाद नहीं है तीन लोग यहाँ पर बैटते हैं तो तीनों के लिए थी अपन करके देखते हैं तो बूट स्पेस भी आपको जिस तरह से पुरानी नेक्सवन में साड़े तीन सो लिटर्स का मिल रहा था उतना अभी भी दिया जा रहा है बाकि यह जो सीटे हैं बूट स्पेस और जादा वढ़ाना है तो 60-40 में आप इनने फोल्ड भी कर सकते हैं अब चलते हैं फटा बट से ड्रैवर सीट पर और इस गाड़ी को चला कर देखते हैं और जानते हैं कि परफॉमेंस कैसी है Tata NX on Facelift में आपको दो इंजन दिये जा रहे हैं एक है पेट्रोल इंजन 1.2 लिटर का 3 सिलेंडर रेवर ट्रॉन इंजन और एक है दीनल इंजन 1.5 लिटर का 4 सिलेंडर रेवर टॉर्क इंजन यह वही इंजन है जो कि आपको प्री फेसलिफ मॉडिल में मिल रहे थे अब यह इंजन 2.6 फेस्टू मानकों के अनुरूप है अब इस इंजन के साथ खासबा दिया है पहले पेट्रोल इंजन की बात कर लेते हैं फिलाल हम वही चला रहे है तो पेट्रोल जो इंजन है उस इसमें आपको multiple transmission option दिये जा रहा है पहले आपको manual और AMT मिल रहा था अब आपको manual AMT तो मिल ही रहा है साथ ही साथ आपको 7-speed TCA यह DCT transmission भी इसमें दिया जा रहा है और जो diesel engine है जब वह चलाएंगी उसकी बात तब करेंगे अभी हम इसी की बात कर लेते तो इस engine के साथ इस transmission के साथ जो हम जला रहे हैं PCA तो इस transmission के साथ आपको paddle shifters भी मिल जाते हैं जूंकि काफी बढ़िया काम करते हैं और जो engine है 118bhp की power और 170 newton meter का torque generate करता है इस engine के साथ एक खातवत यह है काफी साथा refined है तीन cylinder होने के बाद भी काफी refined है company ने insulation वगएर आपको काफी बढ़ि करती है इंजन happily nature के साथ आता है low speed में चला रहे हैं तो भी आपको बड़िया performance देता है और अगर आप इसे spawn mode पर डाल कर तेज तरनार रफतार में चला रहे हैं तो वहाँ पर भी आपको किसी तरीकी कोई शिकायत देखने को नहीं मिलती है तीन drive modes मिलते हैं eco, normal और sport हालागि तीनो drive modes पर जो प्रतिक्रिया है engine से वो थोड़ी थोड़ी different देखने को मिलती है लेकिन आपको वाकई काफी जादा मज़ा आता है और अगर आप fun to drive चाहते हैं तो यार paddle shifters तो ही उनके साथ आप fun to drive हाँ से कर ही सकते हैं अब हम आगे हैं Tata Nexon facelift के diesel variant के अंदर और यह गाड़ी हम जला रहे हैं तो देखो इस गाड़ी है जो हम आए तो भाई आपको seat weed एड़ेस्ट करने है वाप कर सकते हो और अपनी हाइड के हिसाब से अगर आपको steering वी एड़ेस्ट करना है तो वाप कर सकते हो और अपनी ह हाला कि seat height का जो adjustment दिया गया है उसके चलते आप यहाँ पर जो steering wheel है उसे भी एड़ेस्ट कर सकते हो अपनी seat की height को ऊपर यह नीचे करके यह चीज हो गई अब बात कर लेते हैं engine performance को लेकर तो diesel engine है यह diesel engine जैसे की पहले बताया तो 1.5 litre का 4 cylinder engine है रिवार टॉर्क जिसे कंपन की बोलती है इस engine के साथ आपको six speed manual transmission तो मिलता है साथ-साथ AMT भी दिया जा रहा है हाला कि AMT हम नहीं चला रहे हैं हम सिर्फ manual transmission की चला रहे हैं पहले भी AMT आता था automatic transmission नहीं है जो कि proper torque converter होता है वो सिर्फ और सिर्फ इस segment की किया sonnet में ही देखने को मिलता है आपको इसमें सिर्फ diesel engine के साथ AMT ही दिया जा रहा है अब manual transmission और engine performance दोनों की बात करते हैं तो पहले engine की बात करते हैं इंजन ना देखो तोड़ा noise ही है as compared to petrol version petrol engine जितना शान्थ और जितना refined नजर आ रहा था उतना ज्यादा शोर करता हुआ ये engine नजर आ रहा है पहले भी diesel engine जो नेक्सवन में मिलता था उसमें आपको शोर सुनाई दे रहा है और इसी दिन की अगर हम पावर की बात करें तो 113 पावर मिल जाती है 260 newton meter torque मिल जाता है पावर में किसी तरी कोई दिकत नहीं है काफी बढ़िया ये engine प्रतिकलिया देता हूँ नजर आता है अगर आप highway पर चल रहे होते हैं और तेज रफतार में गाड़ी भागा रहे होते हैं इतना ही नहीं अगर आप इस गाड़ी को ले पूद shifting के साथ आता है आपको इसमें कोई भी इस तरीके की shifting नहीं मिलती है जिसमें आपको बार-बार मतलब अजीब सा फील हो रहा है या ऐसा लग रहे है थोड़ी hard shifting है ऐसा कुछ निये clutch भी काफी हलका देखनी को मिलता है और उसका travel भी काफी कम है अब बात कर लेते हैं ride quality को लेकर तो देखो ride quality चाहिए आप petrol वाली nexon facelift की देखो या diesel वाली nexon facelift की आपको ride quality काफी बड़िया मिल जाती है हमने हूबर खावर सलकों पर चलाया है इस गाड़ी को तो वहाँ पर छोटे मोटे गड़े in fact थोड़े बड़े गड़े भी हमारे सामने आ रहे है तो वहाँ पर उतना ज्यादा दिक्कत नहीं हो रही थी हालागि थोड़े बड़े गड़े अगर आपके सामने आ जाते हैं और तेज रफ्तार पर चलाते हो तो वहाँ पर जटका ओव्यसी बात है उतना तो देखो यह नजर आती है लेकिन nexon की ride quality काफी जादा बड़िया नजर आती है steering feedback की बात करें handling भी आपको काफी बड़िया मिल जाती है petrol model वा ली जो गाड़ी है उसकी handling थोड़ी से ज़्यादा बड़िया नजर आती है diesel engine है diesel engine में steering थोड़ी होता है क्योंकि engine जो है वह obviously बात है diesel हमेशन भारी ही होता है ऐसे में petrol nexon जो है उसकी handling है पुरानी वाली nexon में आपको देखने को मिल रही थी अब बात कर लेते हैं safety को लेकर तो पुरानी वाली nexon देना उसमें आपको five star global end cap safety rating मिल रही थी हालां कि दो airbags मिल रहे थे लेकिन इस गाड़ी का जो body shell है जो structure है company कह रहे है मजबूत है हालां कि safety rating नहीं आई है लेकि बेस मोडल से ही 6 airbags और top model अगर आप लेते हो तो उसमें आपको 63 degree parking camera तो मिलता है साथ इसाथ अगर आप left side का indicator देते हो तो वो भी आपको camera जो है इसका on हो जाता है right side indicator देते हो तो right side का on हो जाता है यानि कि आपको proper जो blind spot monitoring है वो देखने को मिल जाती है side में अगर आप turn ले प्लस देखने को भी मिलते हैं जो कि again आपको इस segment की इस गारी में बड़ा plus point देखने को मिल रहा है अब आकरे में आते हैं हम अपने अंतिन फैसले पर तो टाटा नेक्सोन पेसलिफ्ट की कीमतों में 50,000 रुपे से लेकर लाग रुपे तक की बड़ातरी हो सकती है और जिस की performance no doubt काफी decent मिलती है और काफी ज़्यादा बढ़िया भी है डीजल इंजन थोड़ा बहुत निराश कर सकता है overall आपको ये वीडियो कैसा लगा नीचे comment section बता है साथी अपने ओं दोस्तों को भी ये वीडियो ज़रूर शेयर करें जो की टाटा नेक्सोन फेसलिफ्ट के बारे में जानना चाते है या फिर ये देखना चाते है कि कंपनी ने क्या कुछ इस गाड़ी में खास दिया है